वेलकम करते हैं हमारे YouTube channel vegetable gardening Ajay पे। आज हम लोग बात करेंगे कि हम लोग liquid fertilizer का यूज़ कैसे करते हैं और क्यों करते हैं। क्या इसका कोई साइड इफ़ेक्ट है कि हमारे प्लांट जो है liquid fertilizer देने के बाद मर जाएगा क्या? इस टाइप का भी हमारा जो है यहाँ पे क्वेश्चन है। ये सारा चीज़ मैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं कीजिएगा, कंप्लीट देखिए। कंप्लीट देखने के साथ क्या होगा कि आपको liquid fertilizer से जितना भी नॉलेज चाहिए आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। और मैं कौन सा liquid fertilizer अपने Home garden के लिए यूज करता हूँ, सारा चीज़ मैं इसको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि liquid fertilizer का यूज क्यों करते हैं। यदि आप अपने रूफ टॉप गार्डन में पॉट के अंदर किसी भी प्रकार का प्लांट या फिर वेजिटेबल हो, flowering हो या फिर फ्रूटिंग का प्लांट लगाते हैं, तो उसमें क्या होता है कि आप किसी पॉट में लगाते हो, पॉट में क्या है लिमिटेड एरिया होता है। तो लिमिटेड एरिया होने के कारण आपके प्लांट को एनर्जी जो है बराबर रिक्वायर होता है। या फिर आप flowering, फ्लावर का प्लांट लगाएं तो flowering के टाइम उसको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होगा और आप, आपका जो पॉट है वो एक लिमिटेड एरिया में जितना खनिज लवण है उतना ही ले पाएगा। तो उससे क्या होगा कि आपका जो flowering होगा वो कम होगा। इसी प्रकार यदि आप किसी वेजिटेबल को अपने पॉट के अंदर लगाते हैं तो उसमें से जो भी आपका वेजिटेबल का साइज़ होगा वो छोटा होगा। तो छोटा क्यों होगा? क्योंकि पॉट में लिमिटेड टेन बाई टेन या फिर टेन बाई ट्वेल्व का पॉट में आप लगाते हैं तो उसमें क्या है कि खनिज लवण का जो एक लिमिटेड एरिया है, तो उसके लिए आपको बाहर से किसी भी प्रकार का जो है खनिज लवण देना होगा। तो हम लोग किस प्रकार का खनिज लवण देंगे और किसमें ज़्यादा मात्रा में होता है जिससे हमारे प्लांट अच्छे से ग्रो करे, इसी के बारे में डिस्कस करते हैं। बहुत सारे ऐसे व्यूअर हैं मेरे पास हैं जो कि कहते हैं कि मैं बार बार organic fertilizer मार्केट से कितने बार परचेस करूंगा, मुझे बहुत महंगा पड़ता है, ऑनलाइन ख़रीदता हूं तो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है, ऑफलाइन मेरे पास नर्सरी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, मैं गांव से बिलोंग करता हूँ, यहाँ पे किसी प्रकार का नर्सरी नहीं है। तो मैं एक ही बार ऐसा चीज़ बताइए कि जो मैं इसको परचेज़ कर लूँगा कम ही दाम पे और इसको बार बार जो है मैं यूज करूँगा छः महीने तक। तो आप सिंपली liquid fertilizer यूज कर सकते हैं। मैं जो liquid fertilizer यूज करता हूँ ये सीवेट का liquid fertilizer है और मुझे ये ख़रीदे हुए हो गया करीब सिक्स मंथ और हमारे Home garden के अंदर जो है अभी फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव कंटेनर या फिर आप पॉट कर सकते हैं है और मैं लगातार पंद्रह से बीस दिन में इसको यूज करता हूँ और अभी भी मुझे लग रहा है कि ये वन से टू मंथ अभी और चल जाएगा। तो आप इसको एक बार अच्छे से ख़रीद लेंगे तो क्या होगा कि ये आपके कम टाइम में ज़्यादा चलेगा और इसका प्राइस भी ज़्यादा नहीं है, थ्री हंड्रेड के अप्रॉक्स आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। यदि आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके परचेस कर सकते हैं। तो पहला बात यहाँ पे आ गया, मैंने समझा दिया कि आपको liquid fertilizer का क्यों यूज करना चाहिए। पहला चीज़ कि आपको जो है आपके प्लांट के एनर्जी के हिसाब से हर पंद्रह से बीस दिन में आपको जो है एक्स्ट्रा जो है खनिज लवण देना पड़ता है, क्योंकि आपके पॉट में लिमिटेड एरिया है, जितना खनिज लवण है वो इसे खींच लेता है।
लेकिन आपके पास ORGANIC FERTILIZER भी दे सकते हैं। ORGANIC FERTILIZER जो कि आपका vermicompost आता है, तो vermicompost क्या है, आप बार बार नहीं परचेज कर सकते हैं, वो बहुत कॉस्टली भी आता है और प्लस जो गांव से बिलोंग करते हैं उसके पास नर्सरी अवेलेबल नहीं होता है कि वहाँ से परचेज़ कर सके। तो आप सिंपली liquid fertilizer खरीद करके यूज कर सकते हैं और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है। मैंने बहुत दिन से इसको यूज़ कर रहा हूँ, इसीलिए मैं आपके सामने इसको बता रहा हूँ। यदि आप इसको यूज करने के बाद देखेंगे इस वीडियो को तो हमारे इसमें कमेंट कर देंगे कि इस लिक्विड को यूज करने के बाद आपके वेजिटेबल या फिर फ्रूटिंग या फिर flowering प्लांट में क्या आपको देखने को मिला। अब बात करते हैं इसको liquid fertilizer जो है इसको यूज कैसे करते हैं। तो सिंपली मैंने यहाँ जो है 10 लीटर का एक टब लिया हूँ। तो 10 लीटर के टब पे मैं कितना मिलाऊंगा, तो 1 लीटर में सिंपली 1 एम एल मिलाना है। तो 10 जो है इसमें 10 लीटर तो 10 एम एल मिलाना है। तो सिंपली मैं इसको मिला देता हूँ 10 एम एल, 10 एम एल ये पूरा एक ढक्कन जाएगा। और जब भी आप liquid fertilizer का यूज ऐसे टाइम में करेंगे जब जो है धूप नहीं हो, यानी कि जब, अ, धूप सूर्यास्त हो जाए उसके बाद आप इसको यूज करेंगे। तो देख सकते हैं 10 एम एल मैं इसको मिला दिया हूँ। अब इसका कलर भी जो है चेंज हो जाएगा। जब आप 10 एम एल इसमें मिला देंगे 10 लीटर पानी में, तो उसको अच्छे तरीके से आपको क्या करना है, मिला देना है। मिलाने के बाद इसका जो कलर होगा वाटर का वो पूरी तरीके से ब्लैक हो जाएगा। मिलाने के बाद जो है आप इसको कुछ देर एक से डेढ़ घंटा के बाद, एक, एक से डेढ़ घंटा तक इसी तरीके से रहने देंगे। मिलाने के बाद उसके बाद एक से डेढ़ घंटा के बाद बात आता है कि आपको जो है कितना एक प्लांट, यदि आप टेन बाई टेन साइज़ का पॉट है आपके पास या फिर टेन बाई ट्वेल्व है या फिर बड़े कंटेनर है, तो आपको कितना देना होगा एक प्लांट में liquid fertilizer. देखिए liquid fertilizer जो है आप सिंपली मैं दिखाता हूँ, ये हमारे पास 1 लीटर का जार है, तो सिंपली एक प्लांट में मैं इसको 500 एम एल ही दूंगा, ठीक है। तो 500 एम एल हमें देना है। ये नहीं कि आप सोच रहे हैं कि ज़्यादा liquid fertilizer का यूज कर देंगे तो उसमें से flowering फ्रूटिंग वेजिटेबल ज़्यादा हो जाए, ऐसा कुछ नहीं। यदि आप इसका ज़्यादा यूज करेंगे तो इसमें क्या होता है, इस प्लांट का जड़ को वो जला देता है, जिससे आपकी प्लांट मरने का भी चांसेस रहता है। तो सिंपली आप जानिएगा कि आपको एक प्लांट में यदि आप टेन बाई टेन या फिर ट्वेल्व बाई ट्वेल्व लगाए हैं तो हमेशा 500 एम एल ही यूज करेंगे, 500 एम एल से ज़्यादा आपको यूज़ नहीं करना है। यदि आप बड़े कंटेनर में किसी प्रकार का वेजिटेबल लगाते हैं तो बड़े कंटेनर में जो है मैक्सिमम 1 लीटर आप दे सकते हैं एक बार। तो एक बार liquid fertilizer देने के बाद फिर से आप इसको कब दे सकते हैं, तो आप इसको 15 से 20 दिन के बाद फिर से आप इसको रिपीट कर सकते हैं। आप यदि 1 से 2 बार रिपीट कर देंगे, यानी कि 15 से 20 दिन एक महीना के बाद आप अपने प्लांट में बहुत अच्छा इसका रिजल्ट देखेंगे। तो आज का टॉपिक मेरा यहीं पे ख़त्म होता है। I hope अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर इस टाइप का वीडियो आप पसंद करते हैं, यानी कि रूफटॉप या फिर Home garden का वीडियो, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.